श्योपुर जिले में भ्रष्टाचार रोज नए आयाम हासिल कर रहा है। उसी का एक उदाहरण आज फिर सामने आया है, जहां मामला श्योपुर जिले की दो ग्राम पंचायतों बलवानी और धनायचा का है, जहां सरपंच, सचिव और उपयंत्री ने मिलकर दो करोड़ से ऊपर की मनरेगा राशि का बंदर बाट कर दिया। देखिए खास रिपोर्ट। भारत सरकार मजदूरों के भले के लिए करोड़ों रुपए का फंड मनरेगा योजना के अंतर्गत पंचायतों को दे रही है और गरीबों के भले का प्रयास कर रही है, पर धरातल पर ऐसा कुछ होता दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि मनरेगा में मजदूरों की जगह मशीनें काम कर रही है, तो कहीं कार्य सिर्फ कागजों में ही चल रहा है। ऐसे ही कुछ मामले ग्राम पंचायत बलवानी में देखने को मिले, जहां इसी साल मनरेगा के तहत पंचायत द्वारा आठ से दस तलाई निर्माण कार्य करवाए गए, लेकिन मौके पर देखा गया तो तलाई ढूंढने से नहीं मिल रही और कुछ मिली भी तो सिर्फ तलाई के नाम पर खाना पूर्ति ही देखने को मिली।
हाँ जी दस बारह तलैया स्टॉक डैम है साहब, उसमें मनरेगा से हैं साठ सत्तर एक करोड़ के लमसम होगा साहब। उसमें साहब स्पॉट पे एक भी कुछ नहीं है, बेड़ के वहाँ में कोई सुनता नहीं है। सरपंच का लड़का अभी सेक्रेटरी है, दोनों बाप बेटा सर, सरपंच सेक्रेटरी है। और हमने खूब आगे जनपद में जिला सीईओ जनपद सीईओ को अवगत करा दिया, पर कोई नहीं सुनता है सर। हमारा काम मशीन द्वारा काम का होता है टोटल साहब। पहले भी हमने जनपद सीईओ को काका में अवगत कराया, मशीन के चलती का फोटो भी डाला, वीडियो भी डाला, पर साहब कोई कार्रवाई नहीं होती है हमारे।
इसी प्रकार के कारनामे धनायचा पंचायत में भी चल रहे हैं, जहां पर भी मशीनों से ही मजदूरी करवाई जा रही है और मजदूरों को एक हज़ार निकालने पर सौ रुपये देकर खुश कर दिया जा रहा है। यहाँ भी एक करोड़ से ज़्यादा के कार्य मनरेगा योजना के तहत किए गए, जिनमें तलाई निर्माण, चेक डैम और नाली निर्माण शामिल है।
मामला धनायचा पंचायत का, इसमें शिकायत है जो धनायचा पंचायत में 25 साल से रोजगार सहायक लक्ष्मी नारायण प्रजापति और बड़ा सेक्रेटरी अपने राम प्रसाद प्रजापति, दोनों भाई ये रहे थे इसमें, और दोनों भाइयों ने एक एक सीसी की तीन तीन दफ़ा राशि निकाल ली। कम से कम तीन साल से हम लड़ रहे हैं, जिला सीईओ साहब को शिकायत दी, कलेक्टर साहब को दी, कोई कार्रवाई नहीं हुई। आखिरी में जा रहा मैं हाई कोर्ट आज का दर्ज की, हाई कोर्ट में भी इन पे हम टीम आई, दोषी पाए, चार पांच एक ही गांव में चार पांच निर्माण अधूरे पाए, आमली का सहराना इन पे वह पीरियड में धारा बानवे लगाई है। नंबर दूसरे इनके जो भी काम बने सीसी निर्माण डोकर का आज तक भी अधूरा और एक एक सीसी की तीन तीन दफ़ा राशि निकाल ली। मैं मौके पे मौजूद हूँ, यदि तीन तीन आपको बिल दूँ, सत्रह में, अठारह में, उन्नीस में जो निकाली वो मेरे पास में बिल रखी। नहीं साहब, बिल्कुल मजदूरों धनाचा आमली का डोकर का रायपुरा आपके पास में मजदूर है, एक ही मजदूर आपसे ये नहीं कहेगा मैंने मजदूरी करी है। फर्जी निकालते राशि एक एक हज़ार रुपये दो सौ रुपये निकलाई के देती है ये मजदूर लोगों को।
अभी
इस साल का अपना करीब करीब ये अपने इक्कीस इक्कीस में हो गया एक करोड़ से ऊपर नरेगा का काम, कोई मजदूरों ने नहीं किया।
नरेगा का कार्य कोई मजदूरों ने कार्य नहीं।
और जो कार हुआ जो बनाया पंद्रह पंद्रह लाख की कीमत के मतलब स्टाफ डैम है जिनमें पचास हज़ार रुपये लागत नहीं लगी है।
गौरतलब है कि सरकार आम जनता के लिए रोजगार के कई अवसर देती है, लेकिन लेकिन बिचौलिए और भ्रष्टाचार लोगों तक उन योजनाओं का लाभ नहीं पहुंचने देते हैं। Bureau report, MP news TV, Sheopur.